राज्यसभा और लोकसभा में congress ने नोटबंदी के मुद्दे पर जमकर हंगामा किया, सदन चलने नहीं दिया। शीतकालीन सत्र पूरा हंगामे की भेंट चढ़ गया, लेकिन नरेंद्र Modi ने जब बीजेपी संसदीय दल की मीटिंग में congress के कालेधन पर congress की कलई खोली तो सुनकर आप दंग रह जाएँगे। नरेंद्र Modi ने congress की पूर्व प्रधानमंत्री Indira Gandhi के शासनकाल में Wanchoo Committee की रिपोर्ट का जिक्र किया, जिसे सुनकर आपको भी congress की दोहरी राजनीति से घिन आ जाएगी।
26 मार्च 2014, जबकि देश लोकसभा के चुनाव लड़ रहा था, तब यूपीए की सरकार थी। 26 मार्च 2014 को देश के सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था? Since 1947, for 65 years, nobody thought of bringing the money stashed away in foreign banks to the country. The government has failed in its role for 65 years. This court feels that you have failed in your duty, and so it gave an order for the appointment for the committee headed by the former judges of this court. 3 years have passed, but you have not done anything to implement the order. What are you, what have you done? Except for filing one report, you have done nothing. ये पुरानी सरकार की सोच के संबंध में, उनके कारोबार के संबंध में सुप्रीम कोर्ट की 26 मार्च 2014 की टिप्पणी कितनी गंभीर है। मैं एक और बात बताना चाहता हूं। 1971 में जबकि श्रीमती गांधी इस देश में राज करती थी, एक Wanchoo Committee बनी थी, जिस Wanchoo Committee का एक रिपोर्ट आया था और जिसमें नोटों पर पाबंदी लगाने के विषय में गंभीरतापूर्वक चर्चा की गई थी। और उस कमेटी का रिपोर्ट कहता है, और यह 1971 की बात है, we are fully aware of the not too successful results of the demonetization in 1946 Yet we are confident that these measures, if introduced now, would achieve substantial result because of altered circumstances. Wanchoo Committee का कहना था 1946 में demonetization हुआ तो उसमें सफलता नहीं मिली, लेकिन अगर 71 में करेंगे तो हमें बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। कहने का तात्पर्य यह है कि 1971 में देश को इसकी जरूरत थी जो आज हमने किया है। इतने साल देर कर करके देश का कितना नुकसान किया है ये हम कल्पना कर सकते हैं। और उस समय के जो कैबिनेट सेक्रेटरी, एक सीनियर आईएएस अफसर थे, उन्होंने किताब लिखी है। उस किताब का एक वाक्य मैं कोट करना चाहता हूं। उस किताब में श्रीमान माधव गोडबोले की किताब है, Unfinished Innings, Recollections and Reflections of a Civil Servant. वे बाद में कैबिनेट सेक्रेटरी भी बने थे। और यशवंतराव चव्हाण जब फाइनेंस मिनिस्टर थे तब वे उनके सचिव थे। तब उन्होंने एक बड़ा मजेदार अपनी किताब में उल्लेख किया है। When YB Chavan told her, her means Shrimati Gandhi, when YB Chavan told her about the proposal for demonetization and his view that it should be accepted and implemented forthwith. उन्होंने आगे वर्णन किया है, इंदिरा जी ने चव्हाण के सामने देखा, कुछ पल देखा और फिर इंदिरा जी ने कहा, She asked Chavan only one question, Chavan ji, are no more elections to be fought by the Congress party? Indira ji ने वाई वाई चव्हाण को, वाई बी चव्हाण को पूछा कि क्या भाई, क्या congress को आगे चुनाव बनाव लड़ना है कि नहीं लड़ना है? Chavan got the message and the recommendation was shelved. बताइए साहब, दल बड़ा कि देश बड़ा? ये 1971 में सारे रिपोर्ट थे, उनके ये वित्त मंत्री कह रहे थे कि करने की आवश्यकता है, देश के लिए जरूरी है।
और उस समय के सीनियर सिविल सर्वेंट ने लिखा है कि वाई बी चव्हाण को जब ये पूछा गया, सारी बात रुक गई। जो काम 1971 में किया होता तो आज ये देश की बर्बादी नहीं होती। इस प्रकार से देश को चलाया गया है।
Modi यही नहीं रुके। Modi ने इसके बाद पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह पर भी निशाना साधा और congress की सच्चाई बताई कि बीजेपी और congress में क्या फर्क है।
आखिर हमने बेनामी संपत्ति का कानून पारित क्यों किया है? अब फिर ये चिल्लाएँगे कि Modi ने जल्दबाजी क्यों कर दी? आपने 88 से अब तक उसको लागू नहीं किया। देश में बेनामी संपत्ति इकट्ठी करने वालों को खुली छूट दे दी और ये सरकार कानून पारित कर चुकी है, नोटिफाई कर चुकी है, लागू करने के लिए कदम उठाएगी और फिर आप चिल्लाना शुरू करोगे क्या? क्या देश ऐसे चलाओगे क्या? ये सारी मुसीबत की जड़ यह है कि इनके लिए देश से बड़ा दल है, हमारे लिए दल से बड़ा देश है। और इसलिए, और जहाँ तक वैचारिक इरादों का सवाल है, देखिए क्या हाल है। 2014, 2004, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का भाषण मैं कोट कर रहा हूँ। India 2015 will be a nation of capable and empowered men and women, well fed and gainfully employed, modern and rational and actively engaged with the world. That is my dream for India at the end of the next decade. A decade is not long time. Indeed, I do hope you share my sense of urgency in doing what we have to do. ये उन्होंने 2004 में जब प्रधानमंत्री बने तब कहा। 24 जुलाई 1991 को क्या कहा था? देखिए फर्क कैसे आ रहा है। दल बड़ा कि देश बड़ा, इस उलझन में कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं। 91 में कहा था, nobody can deny the existence of large scale tax evasion, both in terms of income and in terms of wealth, unless I find substantial improvement in tax compliance in the next few months, government will have to, government will have no choice but to take strong measures to make the tax evader pay a sufficiently high price for such diligencies. ये धमकी की भाषा उस समय कही गई थी और आज सारे स्वर बदल चुके हैं। क्यों? उनको अपने दिल की दल की चिंता है, देश की चिंता नहीं है। भाइयों बहनों, चाणक्य नीति में एक बहुत ही उत्तम बात कही गई है और यूपीए ने 10 साल शासन किया, उसके संदर्भ में इसको देखें तो बहुत ही महत्वपूर्ण बात चाणक्य नीति में कही गई है। चाणक्य नीति के पंद्रहवें अध्याय का छठवां दोहा है, उसमें कहा गया है, करी अनीति धन जोरेऊ, करी अनीति धन जोरेऊ, दसे वर्ष ठहराए, ग्यारहवें के लागते जड़ौ मूलते जाए। करी अनीति धन जोरेऊ, दशे वर्ष ठहराए, ग्यारहवें के लागते जड़ौ मूलते जाए। अन्याय से कमाया हुआ धन केवल दस वर्ष टिकता है, ग्यारहवां वर्ष लगने पर वह मूल धन के साथ नष्ट हो जाता है। ये उनके दस साल के कार्यकाल के सामने ये जो इकट्ठा किया हुआ है, इस पर चाणक्य उस समय कह के गए थे, उनको पता था।